नमस्कार आप देख रहे हैं दैनिक भासकर उत्राखंड यूपी मैं हूँ आपके साथ सपना पांडे आए डालते हैं एक नजर यूपी और उत्राखंड की खबरों पर आज की बड़ी खबर पत्ने की हत्या करने वाला इनामी गिरफतार पांच वर्स पहले हरी दुआर में पत्नी की हत्या कर फरार हुए इनामी बदमाश को स्पेशल टास्क फोर्स ने कानपूर से गिरफतार कर लिया है STAF के वरिष्ट पुलिस अधिक शक अजय सिंग ने बताया कि विश्वजीत 25 नवंबर 2015 को अपनी पत्नी की हत्या कर फरार हो गया था इसके बाद पुलिस ने और STF की तीम उसे तलाश कर रही थी अपराधी को जल से जल पकड़े के लिए हरी दुआर पुलिस ने उस पर 5000 रुपे का इनाम भी खोशित किया था दून रेलवेस्टेशन पर खड़ी गाडी को मैं अचानक लगी आग फायर विगल ने किया आग पर काबू दहरादून रेल्वेस्टेशन पर खड़ी गाडी में शुकरवार सुभे आग लगने से हड कम्प मच गया फायर रिगेड ने मौके पर पहुँच कर आग पर काबू पाया आग का गोला बनी गाड़ी के नस्दीक अन्य कारे भी खड़ी थी गनी मत रही कि समय रहते आग पर काबू पाली अगया वरना बड़ा हाथ सा हो सकता था हैरानी की बात तो ये है कि स्टेशन के अधिकारी आरपी एफ और जी आरपी के जवानों के मौके पर मौजूद होने पर भी आग बुजाने वाले यंत्र का इस्तमाल कर आग पर काबू पाने की कोई प्रयाश नहीं किया दून के वाहन चोर की भारी पड़ा तेज रफ्तार का जुनून चड़ा पुलिस के हत्ते दहरादून के वाहन चोरी कर तेज रफ्तार से भागना एक युवक को तब भारी पड़ गया जब अचानक वाहन अनियंत्रित होकर एक दिवार से टकरा गया इसके बाद शेत्रिय निवासियों ने युवक को पकड़ कर पुलिस को बुला लिया पुलिस मौके पर पहुँची और युवक को पूश्टाज की और पता चला कि उसने कुछ देर पहले ही वाहंच चोरी किया था कैंट कोट वाली पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर मुकत्मा दर्च कर लिया है और उसे जेल भेज दिया है उत्तरकाशी में महसूस हुए भूकम्प के जटके रेक्टर पैमाने पर तीन दशमलब तीन नापी गई तीवरता उत्तरकाशी जिले में भूकम्प के जटके महसूस किये गए यह जटके करीब 11 बच कर 27 मिनट पर महसूस हुए जटके महसूस होने के बाद लोगों में दह्शत बनी हुई है वैसे भी उत्तरकाशी जिले में भूकम्प के लिहाद से सम्वेदर शील माना जाता है यहां अक्सर भूकम के जटके मैसूस होते हैं गनीमत तो यह है रही कि इससे कहीं और किसी को भी नुकसान नहीं पहुँचा राजा जी में एक और बाग सफलता पूर्वक शिफ्ट पिछले महिने लाया गया था बागिनी को राजा जी टाइगर रिजर्व में एक और बाग को सफलता पूर्वक शिफ्ट किया गया इससे पिछले 24 दिसंबर को एक बागिनी को यहां शिफ्ट किया जा चुका है दोनों को ही कॉर्बिट टाइगर रिजर्व से राजा जी लाया गया है कॉर्बिट में वनकर्मियों की टीम सुवय करीब 8 बजे से विशेश वाहन में बाग को लेकर मोती चूर पहुंची जहां उसे बाड़े में रखा गया वनकर्मियों के साथ चिकिस्टकों की टीम भी बाग बर नजर रखे हुए है कुछ समय बाड़े में रहने के बाल बाग को जंगल में छोड़ दिया जाएगा वन प्रशाशन के मुताबिक बाग शिफ्टिंग को लेकर रात सही मोती चूर और कॉंसरो रेंज के वनकर्मियों को अलर्ट पर रख दिया गया था आज के बुलेटिन में बस इतना ही याद रहे कोरोना संकरमन अभी खत नहीं हुआ है इससे बचे रहने के लिए अपने हातों को नियमित रूप से धोएं समाजिक दूरी का ध्यान रखें और मास्क पहनना ना भूले और उत्राखंड की सभी खबरों से जोड़े रहने के लिए देखते रहिए दैनिक भासकर उत्राखंड यूपी धन्यवाद